ओके सो रेकुर्डिंग स्टार्ड हो चुका है बीट मॉर्णिंग ओल फ्यू एस के ये चठे दिन के अंदर मैं आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वावित करता हूं और जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने डे वन पर माइंडसेट लिया था डे टू के अंदर हमने प्रॉडट और उसके बाद फाइनली इंविटेशन करने के बाद आता है प्लान प्रेजेंटेशन हमने प्लान प्रेजेंटेशन करना सीखा प्लान प्रेजेंटेशन के दौरां ध्यान में रखने वाले कुछ बातों को इंपोर्टन समने आप धियान में रखा और इंपोर्टन बात य in the network marketing growth so I hope कि आपने वो सब कुछ किया होगा I hope जो इंसान को success चाहिए वो इंसान सफलता कि और आगे बढ़ने के लिए जो दिक्कत आती है उसका सामना करते हुए दिक्कतों का सामना करते हुए उसके उपर action लेता है पांच बाते कौन से आपको अच्छी लगी मैंने कहा ता लिखने के लिए कल के session में भी उसके अगले session में भी तो अब तक आपके पास में total 5 session complete हो चुके है तो 25 से भी ज्यादा point already आपके पास में है चलिए लोग जूडते हैं तब तक थोड़ा सा rewind करते है कौन से 25 पॉइंट total 25 पॉइंट से अगर किसे ने लिखे है तो type करो me everyday रोजाना 5 पॉइंट हमें लिखने दे कौन से 5 पॉइंट हमें अच्छे लगे या अगर आपने लिखा है तो ही type करना me otherwise type मत करना ओके 5 पॉइंट आपने लिखे चलिए भावना जी अब बताइए पहला पॉइंट क्या आपने लिखा है दूसरा पॉइंट क्या लिखा है फटा फट से या तो फिर उसका screenshot photograph लेके रूप में डाल दीजिए I will open it अच्छा आगर राइटिंग अच्छी है तो तो ही डालना परना मुझे भी नहीं देखेगा और किसी और का भी नहीं देखेगा मेरी राइटिंग दो बहुत खराब होती है मैं लिखता हूँ तो डॉक्टर भी समझ नहीं पाएगा ऐसा लिखता हूँ मैं चलिए लोग दीरे दीरे जाग रहे हैं साथ बज़े का अलारम रखा होगा तस पंद्रा मिट अलारम बजने के बाद भी सोते रहे होंगे फिर थोड़ा बहुत हाथ मूद होएंगे फ्रेश होंगे आट बज़े तक आ जाएगे लोग राइट चलिए शुरू करते हैं टेकनीकल गुरुची आपने शेर किया मैं एनी फोड़ोग्राफ ओक नहीं आया चलिए ठीक हम लोग शुरू कर देते डायक लिए लुँ ना हमने चठा कदम जाना था फैकया फॉल उप मैं तीन चीज़े भुल लिए थी बड़ वता क्या चीज़े हो नीं कि को डrang तो मैंने फैक पॉल्लप है और ल स्यूंत ओंथ या नूंबर मैं उरुटा आए तब चाहिए है कुल कोर्ण करना कर औपए कि और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ इननने लिएन फार तक सामने वाले के दूर नहीं होंगे तब तक काम नहीं होगा तो हमने सारे अलग-अलग-अलग doubts के बारे में जाना इक हीकर के points यह प्रॉडिट बेचने का तो काम नहीं है इसमें अहरा उसके कंपनिकाब करें इस तरेपॉइंट ऊफड राइफ हमने महंगाई के आधार को उन तो पांच कदम हमने जाने थे सही कमनी का चुनाव करने की है लीगल होना चाहिए कंपनी मेरेगमेंट का इरादा मजबूत होना चाहिए ताकि वह लॉंग टर्म का आपके साथ चले हंड़ीड परसंट लीगल बेस पर कमनी चलाने वाले होने चीए पॉड़ेट की कैटेगरी बहुत जादा होनी चीए और एक कैटेगरी के अंदर भी बह के बारे में जाना ऐसा उना चीए जिसमें लोगों को बैनेफिट्स मिले लोग जल से जल इसमें सफलता को प्राप्त कर सके और स्टेवल सेक्सेस प्राप्त कर सके इन फाइनली पांचवा नमबर था देड़ीज ट्रेनिंग डवलपमेंट वहां पे आपका एजूकेशन सि जवाब दिया है समय हमें कमाना होता है वगरा वगरा लेकिन यहां पर थोड़ा एक और जवाब है सॉलुशन बहुत सारे हैं जैसे मान दो समय नहीं है तो हमने को स्टेक बना दिया विद्यारती नौकरी करने वाला बिसनसमेन और टीम एक्शन पास में मनी होता है नहीं होता है पर से मैं तो यह कहता हो कि जब team action ऐसे समय पे पहुँच जाता है जहां पर उसके पास में हजारों के team हो तो वो time पे उसके पास में energy normal level से कई गुना बढ़ जाती है तो यह आप solution यह आप एक जा सकते हो कि उसको calculations करवाया कि हमारे पास में मेरे पास में समय नहीं है तो उन्हें बुला कि सर समय चेक करते हैं कि कौन से industry में किसके पास में समय होता है अना सफिर समय होता नहीं है निकालना पड़ता है अगर आप अपनी जिंदगी में पैसा भी पाना चाहते है और energy भी पाना चाहते है इसके साथ में पॉइंट और जोड़ दूद एडिस security security नौकरी वाले के पास security नहीं है दंदे वाले के पास भी security नहीं है कोई भी competitor आके उसको खतम कर देगा कभी भी पूरे समयम थे तो है नहीं खाना नहीं है जो तो जब ठटे-पढ़ते खेल सकते हैं जब पढ़ते-पढ़ते मुवी देखने जा सकते हैं student स्कूल पढ़ाई कर रहें पढ़ते पढ़ते मोई के लिए बीयुक्ट के लिए टाइम निकाल सकते हैं पढ़ते पढ़ते पिक निक tabii सकते हैं यहां पे विद्यार्दी परिक्षा पढ़ाई के तीन महीं हम लोग जनरली एक्जा संक्र Commod記 कि तीन मेने पहले पढ़ाई करते हैं भागे साल बर फ्री ही होते हैं देखा जाए स्टूडेंट्स की अगर बात करते हैं खाली समय में नौ महीने अमारे पास में हैं और यह नौ महीने में अगर हमरे रूद तीन से छे गंटे काम किया तो हम लोग आर्थी क्लूप से स्वाक आज हमारा पॉकेट मनी हमको मम्वी बापा दीते हैं हम चार से पांच रुपे पॉकेट मनी के रूपे खर्च कर लेते हैं आसानी से मिनिमम होता है महीने का 4-5 जार 7000 का खर्चा हां या ना कॉलिज में भोले यह सोर नितना होता है नहीं होता है राइट और रॉम है एक न है तो अपने आपको बदलो जब अच्छे दिन चल रहे हैं तो अपने आपने सुधार लाओ जब अच्छे दिन चल रहे हैं तो अपने आपने सुधार लाओ जब अच्छे दिन चल रहे हैं तो ऐसा कुछ नया करो क्रियेटिव करो जहां पर लॉस्प कुछ भी नहीं है औ विटमी यह सब बाते यह सब डायलोग हमें उसके सामने रखने होंगे फॉल अप कर दर्मान प्रोजिंग कर दर्मान अर्विटमी मुझे बहुत ही गजब का एक डायलोग याद आता है शारुकान का एक अनुपम खेल के शो में सारुकान से सवाल पूछा गया क्या आप शारुकान क्यों है आप इतने सक्सेस्फुल क्यों है आपके जैसे बहुत सारे लोग है उन्होंने भी तो महनत करी है सिर् हड़क करता हूं है अब यूनिक तो है नहीं फरक है तो लोग करते हैं जब लोग कुछ नहीं होते और मैं तब भी हार्डवर्क करता हूं जब नो अल्लेड़ी कुछ बन चुका आप इस डिफरेंस रिज आज हमारे पास में मौका है फ्रीडम है आजाद है घर की दिम्यद में देखो तो हमको को इतना बड़ा रिस्क नहीं है लाइश में दो पांजार तो हम ऐसे यूई खर्च कर देते हैं और ऐसे दो तीन चार पांजार या सब्सक्राइब करने के साथ में अगर हमको एक बहुत ही बड़े वलका करियर बनाने का मौका यहां से मिलता है और वी सी कि कैसे लोग एंजिनीरिंग करते करते कॉलेज करते करते यहां से अपने खुद के पैसो की माइक लेते हैं कैसे यहां से लोग अपने खुद के पैसो की गाड़ी लेते हैं कैसे यहां से लोग एक करियर बनाते हैं और विचमी सॉलिशन नंबर फोर स्रीमान स्रीमती अब पास में पांच साल के बाद समय होगा तब भी आप यही भहाना बोलेंगे समय नहीं दिन ère ड़ेजमें में और सन्हें होता नहीं है हमें निकालना पड़ता है स्रिमान श्रिमती एक बार स्माइच समार्ट से चलता है और तब हमें कम समय में ज्यादा पैसा मन्दभ डाइलोक से यह सब लाइन से जो बड़ी हैनत करके इन सर्पार सभी लीडर्स ने कंपनी के मेनेजमेंट ने पूरा डिजाइन किया हुआ है एक लाइन समय नहीं है सर यही तो सबसे बड़ी मुश्किल है और यह अच्छा मैंने एक और एक्जम्पल दिया था पता यहाद आपको दो तीन दिन पहले ओवर्टाइम वाला कि अगर आपको दो घंटे एक्स्ट्रा मिले ओवर्टाइम करने का मिले जॉब में और आपको 50% इंक्रीमेंट मिले कि तो क्या आपको वर्टाइम करेंगे दो घंटे का मिले जादा तो लोग नौकरी वाले जो होते ने ओवर्टाइम करने से बल घर पहला के वैसे बी कुछ काम नहीं है दो इसको एक्स्ट्रा पैसा नहीं चाहिए सबको चाहिए और इसके लिए हम लोग टाइम निकाल भी लेते हैं लेकिन जिरव आपकी लाइफ में एक प्रकार का लॉक है आपने दो गंडे दिया उसके साय से यहाँ पे को लिमिर्ट नहीं है और इसलिए हमें निट्वर्क बनाना है गार रम्ड़ बनाएंगे तो यहुंktor भलएंगे रही दो इस bulb हमारे लिए दस लोग काम करने वाले आ जाएंगे एक एक गंडे रोज भी काम करें तो हमारे दस गंटा रोज आना काम है कि एंडेट स्वाइब हमें यह ओवर टाम करके दो गंटा करके समय निकालना पड़ता है सर समय होता नहीं अर्वित्मी मुक्य जम्मानी और बड़े-बड़े लोगों जो होते हैं इतने बड़े बिस्नेस्पान होने के बावजूद भी एक गंटे की मिटिंग के लिए उनका समय निकाला जाता है अलग से एक्स्ट्रा इंपॉर्टन मिटिंग है तो क्योंकि लाइफ में बिस्नस करियर से जादा इंपॉर्टन और कोई चीज नहीं होती है सॉलिशन नमबर पांच यहाँ पे नाम हम लोग जैसे कि महरु गंडेला सर का अगर आप कहते हैं कि समय नहीं तो महरु गंडेला सर को देखिए उन्होंने बी केमिकल एंजिरिडिंग किया फिर उन्होंने एम्टेक फर्स क्लास के साथ किया उन्होंने तीन इंटरनेस्टि लिए टाइम मैनेज्ज किया इतनी डिगरी थी ठीज़ वह पढ़ाई कर रहे थे इतनी डिगरी उनके पास में है समझो आपके में पढ़ाई करते करते टीमेक्स करते करते, M-Tech में उन्होंने फर्स क्लास एचिव किया, समझे, यह एक्जामपल हम दे सकते हैं, मभूश सरका, आरे वित्मी, तो सरह हम तो भी कौम भी ऐसे करते करते, टाइम निकालने की बात कर, क्या हम नहीं निकाल सकते हैं, टाइम को अगर वो, इतना बड़ा आदमी, व्यस्ता आदमी अगर समझे को मैनेज कर सकता है, तो क्या आप और हम नहीं कर सकते हैं, आज उन्होंने पैसे तो कमाई ही कमाये हैं, टीमेक्स में, लेकिन सबसे बड़ा उन्होंने उसके साथ में समय भी कमाया है, और यहाँ पर आगे नहीं मुदरन देंगे वो जो मैंने आपको बताया था, विजन मीटिंग वाला, कि 10,000 के लिए 8 से 10 गंटा काम करते हैं, तो 20,000 के लिए हमें 16 से 20 गंटा काम करना पड़ेगा, और 40,000 कमाना है, तो 32 से 40 गंटा काम करने का जो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इंसान के पास 24 गंटी होते हैं, तो लेट् सब्सक्राइब की किताब है, इंटरनेस्टल भूक एसर, पैरे बेला उफ पाइपलाइन, देखिए, यह बहुल बनना पड़ता है, किताब का भी, कहानी जिस किताब से बोल रहे हैं, अगर वो किताब बहुत बड़े फेमस लिवल पर पहुँच चुकी है, ना, यू केन ग सब्सक्राइब की किताब दुनिया में आई है, बहुत सालों पहले आई थी, आज भी वो मार्केट में हिट किताब मानी जाती है, किताब का नाम है पैरे बोला उफ पाइपलाइन, और यह किताब में दो इंसान की कहानी लिखी गई है, मैं अपने इंडियन नाम की हिसाब स आपको रामू और श्यामू की कहानी बताऊंगा, उस किताब में लिखा गया है, कि एक बार रामू और श्यामू दोनों भाई, दोनों दोस्त एक गाउं में पानी की बाल्टी बेचने का काम करते थे, क्योंकि ओ गाउं में पानी बरने के लिए मुझी पहाड़ी के उपर क तालाब में जाना पड़ता था तो ये दोनों भाई उने क्या किया ये दोनों बाल्टी दे कर जाते उपर से पानी भर के नीचे आते और पानी की बाल्टी 50 पैसे में एक बेचते थे और दोनों भाई का करियर सेट था दोनों दोस्त का करियर सेट था लेकिन एक बार रामू शहर गया शहर जाने के बाद उससे देखा समझा अपनी बुद्धी का इस्तमाल किया तो पता चला अरे भाई शहर में तो नवे नए नए आविश्कार हो चुके है एक एक pipeline बन चुकी है market में एक pipeline के साथ फिरेंध मोटर लगा सकते है और अगर इसको हमने तालाब में लगा दिया तालाब से नीचे देग टाइप लगा दी तो पाइप इंके जरीए पानी आएगा नल खोलेंगे तो पानी तुरंट भर जाएगा यह तो गजब का टेक्टों हो जिए भाई रामू वापिस आया अपने गाउं और श्यामू को बताया श्यामू गजब का आइडिया लेकर आया हूं जिन्दगी बदल जाएगी अपनी वाई हमारा शरीर साथ देना थोड़ देगा इससे बैटरे कि आज हम लोग एक पाइपलाइन बना दे मैं शहर से चीज़ समझ कर आया हूं श्यामू ने बला नहीं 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 ऐसा कुछ चीज़ नहीं होता है पागलपंती मत कर रोज का अपने दंदा चल रहा है वही करो श्यामू निए उस थिसके बात आएकस्षंट नहीं किया लेकिन रामू जानता था कि सका पावर क्या इसकी कि ताकत क्या है है तो रामू क्या करता क्योंकि उससे पैसे कमांध कमा जाते हैं इसके रोजाना इनकम है वह तो मेन का में लेकिन ओवर टाइम एक्स्टा टाइम वह दो गंटे काम करता पाइपलाइन बनाने के लिए दिरे दिरे करते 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 च्छे महीने आठ महीने लग गए पूरे पहाड के उपर से नीचे तक पाइपलाइन को प्रॉपर तरीके सेट अप लगा दिया आठ महीने एक साल लगे महनत करी रामू ने और जब यह महनत कर रहे थे शैमूस को देख रहा था उसकी मजाग उड़ाता था ह leakage कर्णा ऊब जाएंगा नीचे तक आएगा हीने यह वह ऐख़़ा कर्कार देख साथ में शेयर के साथ मोलाकाट करते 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 फाईली एक फाइप्लाइन बना लेता है अब एक साल के बाद की हालत यह है कि रामु भाई साब नीचे बैठेकर नल खुलते हैं बोलते एक बाल्टी का 25 पाईशा अभी बाल्टी लेकर आओ अभी पानी लेकर जाओ इंस्टंट पानी आपको मिल जाएगा तुरंट इको सिस्टम रे कि आज हम जो महनत करते हैं एक वक्त आएगा सर हमारी जिन्दगी में कि जब हम इतनी महनत नहीं कर पाएंगे हमारा शरीर साथ छोड़ देगा एक प्रकार से उससे पहले हमें हमारी पाईपलाइन का निर्मान करना पड़े हैं हो सकता है कि साल में एकाध बार कुछ छोटा मूटा बीमारी आजाए यह आजाए वो आजाय वेड्रिस आजाए अज़़ गल्ती से तो एक आद महिने का हमारा सेलरी नहीं आएगा ऐसे में हमारे परिवार के खान पान का खायल कौन रखेगा उनका खायल कौन रखेगा सर मैं इसलिए नहीं कह रहा आपको कि आपको ये धंदा करना है क्योंकि मैं कह रहा हूँ मैं से आपको यह इसलिए कह रहा हूं कि आपके परिवार के लिए जिम्मेदारी आप ले रहे हैं वो जिम्मेदारी के अंदर आप मूल इंसान है आप में अर्निंग करने वाले इंसान है इश्वर कभी न करें आपको ऐसा हो लेकिन अगर डलती से कभी भी बैड्रेस पर आप समय कमाना होता है और समय कमाया जाता है एक सिस्टम से और मैं आपको वो शिस्टम देने के लिए आया हूँ अरे वित्मी तो ऐसी कहानी के दर कहानी के एक्जम्पल से भी आप उसका माइंडसेट बना सकते हैं समय को लेके अरे मी अगला objection DCS का मैं सोच कर जवाब दूँगा मुझे सोचना पड़ेगा यह किते लोगों को मिला है मैं सोच कर जवाब दूँगा बड़ा सोच विज़ार करता हूं मैं 500 करोड का डील ने मालूम है शर्ट छोटी मोटी डील तो मैं कभी करता ही नहीं है कि तक अब अब टोच कर बता हुआломक यह भाराना तो लोग ऐसे मारती यह सौट 요ाट का प्लान सोचनेवाले बेसे आप लोगों को पता ही अपकी बार अपकी बार ल्डीप वाले कहां गए अब की बार सौ करोड़ पार अब की बार अपने को तो सौ करोड़ पार करना ही है राइट है नाव श्रीमान श्रीमती सोचने सोचने में पूरी जिंदेगी निकल जाती है क्योंकि समय किसी का इंतजार नहीं करता हमारे इसाब से किसी भी चीज़ का निरने लेने के लिए इने दो पहलू पर विचार करना चाहिए पहले ये चीज करने से खराब क्या होगा हमारी जिंदेगी में अगर हमने ये चीज कर ली तो बुरे से बुरा हमारे साब क्या होगा और दूसरा खराब से खराब कुछ नहीं होगा क्योंकि जितने पैसे देते हैं उत्रे उससे यह दंदा तो सर्मानों गर लिया तो समावनाए है कर लिया और हमारे साथ बुरा हो गया हूगा भाई तो कि माननों किसी ने शुरू किया चार पांटीन एकाद महीना प्रेटिस किया करने का कोशिश किया और अगर उससे नहीं भी हुआ गलती से अगर नहीं हुआ उससे तो क्या होगा जो 4-5-10 लोगों से बात किया होगा वो जिन्नेगी भर तक उसको ताना थोड़ी मारने बैड़ जाते आज के दाइं में बहुत जल्दी चार पांट दस दिनों महीने भर के अंदर काम खतम कि नॉर्मल टेंडेंसिया माकट गी और अगर कर लिया और वो गया सर कि मैं हमेशे कहता हूं यार कि कि ट्राइब मरने में जाता क्या है कि ट्राइब मारने में जाता है उपर वाला भी सोचेगा तेरे को इतना ट्राइब दिया मारता तुक ट्राइब मारने में तेरा क्या जाता तो उपर बें बजाएगा तेरी वह बरशानी नहीं है मंदिर के पुजारी सोत्र बहार आई तो बहुद बचाने के लिए तो मंदिर के द्वारे पे एक बंदा आया महाराजी चलिए हमारे साथ और गाओं के बाहर जाने का रास्ता हो चुका है पुरा रेडी है वीकल वीकल सब रेडी है बढ़ापड से भागते वरुना एकाद ग पानी च्ट के ऊपर आने लगा उनके पहरों तक पानी आने लगा हेलिकोप्टर आया बोले आजा पंडीची बचा लेते नहीं पागवान बचाने के लिए आएंगे डूब गया बेचारा उपर गया यम्राज के द्वार पे जाके पहले पहला कंप्लेंच शुरू किया बचा अङजा था है पहली बार नंदीर में जाप पानी नीं आता बचाने आया दूसरी बार पानी आया तब बचाने आया बाच Up Hashan लेके लेके काहानी है कॉमेडी वाला की और सौचते है लड़कीओ देखने जाता है सोचना दो साल के बाद लड़कीओ देखने के लिए जाता है इससे शाधि करूं कि निकर गुंडली तो मिलती है यह तो लेकिन थोड़ा तोड़ा सोचना पड़ेगा तोड़ा सोचना पड़ेगा चार साल के बाद वो जब उस शहर से उस गली से निकलता है जहां पर लड़की देखने के लगया था तो दो तिन लड़के एक दो लड़का बाहर खेल रहा थे चार-पत साल के बाद जब गया तो लड़की बाहर नि कि लड़की बाहर निकल के लड़का खिलत उसको बोला देखो मामा आए कहाने हम कई बार भूलते हैं आपने सुना होगा सोचने सोचने के अंदर मामा बन जाते कही बार हम लोग तब एक्शन ले लो सोचना नहीं है तो मुझाक वाली बात है कॉलेज के लड़कों के साथ कर स लेकिन सिंपल से जन्नत फिल्म का डायलोग है जो सोचता है वो सोचता ही रह जाता है सोचना बंदर काम करना शुरूग है छटा नंबर मेरी टीम नहीं बनी तो लाइन आगे नहीं चली तो मरने वाले को चार मिल जाते है तो जिन्दा को दो नहीं मिलेंगे क्या राइट है सिंपल है अपने बिजिस्स प्लान का फॉर्मिट इतना जबर्जस्त है कि यह प्रस्तने कभी खड़ा है नहीं कि मेरे लाइन चली नहीं तो स्रीमान स्रीमती मेरे मरे हुए इंसान को भी अगर चार लोग मिल जाते तो जिन्दा को दो लोग जो नहीं मिलेंगे जो मैंने बुला वही डालोगे यहां पर भी सॉलिशन एक बंद गड़ी दिन में दो बार समय नहीं दिखाती इस cheaper है जब किसी ने बोला मेरे पास नक्र brain बूला कि यह में टीम आघ कर नहीं चली तो सर एक बंदगड़ी दीनमें दो बार सभाटिंगे सभी समय दिखाती कि मरें इंसान को भी दो से बो दो लोग मिल जाते हैं चार लोग मिल जाते हैं तो एक सो तालिस क्रोड में से नहीं मिलेंगे आज एक गर में हेल्थ का प्रॉबलम है तो है पर्सनल के लोगों को जरुवत है तो ऐसे आप यहां पर सॉलुशन दिए गए वह सॉलुशन मार सकते कि पूरे इंडस्ट्री में जितने से जितने बहत्रीन से बहत्रीन लेवल के सॉलुशन हो सकते हैं वह सारे सॉलुशन किताब में दिए गए सारे सॉलुशन हमें सारे नहीं मारने हैं लेकिन एक दो अगर इसकी पढ़ाई करेंगे छे नंबर के चैप्टर में एक दो तीन चार पांच छे और टीम नही नहीं बड़ी तो क्या इसको पढ़ाई करके हम तयारी नहीं का सब्सक्राइब तीसरा वाला है अगर आपकी और मेरी लड़की मेरी लड़ाई हो जाए मैंने आपको दस गूसे लगाए तो आप वापस कितने मारेंगे उत्तर दस की जगे बीच लगा दूगा हचा मारा हो यहाथ लगा यहांतों प्में ते सांवने दस या कंसे कम एकॉत दो लगा ही देगे ना लगा देगे एक दो मतलब मारने वाले किसमें भी दस के सामने एक दो तो मिली जाते है यार केंशन को ले तो आपको एक्जम्बल दिया था गुमाते रहेंगे गुमाते रहेंगे गुमाते रहेंगे चार इक्के तो मिलेंगे इस सारे एक्जम्पल से देट सो दोसो लिस्ट प्रेंड्स फोन बूक सेलिब्रेशन हाट टाइम सिटी वाइज स्टेट वाइज अलगला लिस्ट बन सकता है उसमें से कम से कम दस परसंड लोगों ने भी हाँ बोल दिया तो भी हमाना दस परसंड परसंड टीम बन जाएगा एक संभावना उसको इस बनाया तो कम से कम दस लोग तो जोड़ जाएगा इस प्रॉबेबिलिटी पॉसिबिलिटी इस सब सॉल्यूशन से प्रॉब्लम नंबर हम लोग आगे जाते हैं देखें टर्ण प्रॉब्लम इसे उन ड्रीम रिजन टुडू टीम एक्स कोई भी प्रॉब्लम उसका जो है ना उसको रिजन बनाओ कारण बनाओ उसके जवाब इस फॉल अप में क्या होता है आपको बताऊं सब्सिंपल एक लाइन नों बताऊं फॉल अपमत आप कुछ रही है उसके दिमाग में कोई ने को फितूर चल रहा है और जब तक उसके दिमाग के फितूर को आप प्रॉपर तरीके से जवाब नहीं देंगे ना लोजीकल इम सेवन्टी झीवाइट करके उनके सर्वी का नाम है कभी अब गुगल में सर्च पर यह इंप तो सौ लोगों के उपर किह है लेकिन इस सो लोगों में से दिरी करते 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 कुछ लोग तो मर जाते 73 लोग ऐसे बिल्कुल ना जूड़ती ही लेकिन आठ लोग तो कम से कम जूड़ जाता है क्या उसमें कहा गया ता भुले पहली बार जब आप जाते हैं जितने भी लोग आपकी टीम में उनको भी तो अब्जिक्शन मिलेगा जैसे आपको मिला है तो दीरे-दीरे करते-करते-करते-करते-करते-करते कोई पहला अब्जिक्शन में मर जाता है को दूसरे मरता है को तीसरे मरता है को चौते मरता है तीम एक्स आपको ऐसा सिस्टम द जिवाब आप मार सकते है यह इंपोटन टेस फिल ख़र ने की पहला उपजेक्शन दिया मानला और शोटाटकर ने घए पहला अपने दिया यार्य तो और नहीं होगा भादा खुला साएग ऑस अरे सा काम करो करने मी कहा जाता है कि हमको ट्राइब करते हैं कुछ भी करते हैं हम लेने के मूड में नहीं है यूँ देखने के लिए तो करो कि ट्राइब कर क्या है तो बराबर है कि अधिज नहीं रहा है मेरे अरे सार यह कर आपकी उपर जैबर जैसरा एक दम जब लगरा आरे सर मार्केट में यूनीक कलर रहे जैशर आप देखें नॉर्मल कर्ण जब पैंते हैं ना तो दस में से चार लोगों वही पैंना होता है लेकिन यह सब डिफ्रेंट कलर आप से के निकलेगे ना आप पहली बार पैन रहे यह वाला कलर इसने आपको लग रहा है लेकिन सरी डिफरेंट है आप जब सो लोगों के बीच में खड़े रहेंगे ना एक दम डिफरेंट लगेंगे आप कि दूसरा अब्जिक्शन के उससे जराब दे दिया कि फिर हम बोलते हैं ठीक है कि निकालते हैं तो पड़े गलेगे और कोई बहाना सब्सक्राइब कपड़ा है ना इसमें वह रूही रूही सा हो जाएगा थोड़ा बहुत दुलने के बाद कलर भी चला है अरे सर मैं बैठा लोगों की डिमांड में चल रहा है टेंडिंग में चल रहा है सराजी है कि तीसरा अब्जिक्शन मारते हैं कि महेंगा है और फिर वह बोलता है कोई बाते डिस्काउंट कर लूगा पक्का पर लेना है ना बताव डिसकाउंट देगा टेंशन मतलों से है चलो छोटू साब को स्टॉसवार्टर में देखके बता कितना मिलता है पुछ भी करके वह आपके माइंड में एक दो तीन चार पांच ओश्चाइव कम से कम तीन से चार बार आपको की की ऑफिक्शन देगा देगा तेग मिलास में पर क्या हमारे पास में झाब रेडी है अर्मीं सार गृक्रव समय्不會 यरुस में बडी होना चाहिए और यह कि दो जवाब हो का खाज़ाना है म coins पास नहीं है उसके लिए साथ पॉइंट है एक मुद्दे पर जवाब है पहले जवाब से क्लोज नहीं हो तो दूसरा जवाब वही टॉपिक पर समय नहीं है समय नहीं है इसका बहाने के सामने अपने पास में ङत ऑफ भी मुद्द है पहला मुद्दा महारा उसको लगा नए जवाब कर अपना करिए खजाना नहीं कि अपना कि इसलिए कहते थे हम लोग के से को पढ़ा करिये यह वो सिले बस बस है जो सिले बस आपके शब्दों को ब्रमास्ट्र के समान ताकत देता है कोई भी प्लान प्रेजेंटेशन के पास जाने के बाद उस प्लान प्रेजेंटेशन में आप कभी भी हार नहीं सकते आप हमेशा सामने वाले को क्लोज करके खड़े होगी कि इफ यू है डिड़ प्रेक्टिस ऑफ एस वैस अगर आपने प्रेक्टिस करी हुई है तो अना सुरुशन कहां पर थे अपना प्रॉडट ड्रीम या रिजन तुडू टीमेक्स मुझसे दो नहीं होंगे इसलिए करना है हम इसका लायक बन सकते हैं कि हम भी दो कर से स्थाइब हो के सामना करते हैं क्यूं नहीं होगा लोग कर पाते हैं और हमसे नहीं होगा तो हम तो लोग से कम जईर बन गए ہے कि है टार इचाना मुख्यया सаров जराब होना क्या महंगा सर गन्येक जुश महंगा की सेया ज्यादा महंगा सर क्या होता पताऊ जब्हें गन्येका जूस निकल जाता है वो जूस को फाइनली जीरेदिये करते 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 उस लेवल का मैच्योर बनाया जाता है तब जाकि उसका वाइन बनता है इनसान को भी उस लेवल का मैनत करना पड़ता है इनसान को भी वह लेवल का बांस बेक करके मैनत करते हैं अपना अपना कीमत बढ़ा रहा है हम जब जब भी वह काम करते हैं जब हमा का हमें प्रतिविंब देखने को मिलता है समाज के लोगों में और यह मैं अपने जीवन से भी आपको बोल रहा हूं जब जब भी मैंने ऐसा मैसूस कि मेरे से नहीं होगा मेरे पास पैसे नहीं जैसा नौल इस बढ़िया था टैलेंट बढ़िया था पैसे नहीं थे जिसके का सब्सक्राइब 15 में फाइनली सोच लिए पैसा नहीं है पैसा नहीं है पैसा नहीं है पैसा नहीं और मुझे अपनी जिम्मची और lecture यह यह अगिए और आज मेरे पास सवक्ष है मेरे शाधी नहीं कि मुझे लाखों रुप्य घर में देने पड़ेंगे और अगर आज मैं इस ले पर ले पा रहा हूं तो कल की क्या गैरंटी कल को शादी हो जाएगी बीवे बच्चे आ जाएंगे तब तो मेरा और हाथ बन जाएगी और यह बात सची है फैमेरी बन जाता है नों बात म सरी 2015 में I take a risk मैंने मार्केट से उधार पैसा उठाया पैसा नहीं था बोलके मैं अपने आपको डिले करता था मैंने उधार पैसा उठाया आज उसका परिणा में क्या निकला सर 2015 में बारा-बारा फिट के होल्डिंग्स लगा के बड़े-बड़े लेवल की इवेंट्स करन में मैसाना में 25 लोग के आसपास लोग आया करते थे सर दस्वे पंदर्वे समिदर में आते आते देड़ सो का अक्रा क्रॉस कर गया और फाइनली छे महिने के बाद मैं उस मुकाम तक पहुंचा था जब दूज सागर डेरी का जो पुरा ऑडिटोरियम है जिसमें 400 से 700 सब्सक्राइब जो शादी बिहां में 1000 लोगों का फंक्शन होता है ना उसके लिए इस्तमल होता है वहां पे 1000 से ज्यादा लोग 1200 लोगों के बीचे मेरा मनिस सीगल का प्रोग्राम हो रहा था है अगर मैं बैठा रहता तो मैं अपने आग को उस लेवल तक कभी नहीं पहु कर सकते हैं कि हम आज अगर रिस्क नहीं लेंगे तो क्या होगा अरे रिस्क है तो इसके हम कहते तो है मुवी देखने के बाद आजका शेर मार्केट में लोग रिस्क लेते हैं लेकिन जीवन में रिस्क लेना असली जगह पर जहां पर लेना है वहां पर रिस्क में लेते है अर्वित्मी इसके और माइंडशेट बन सकते हैं किते लोगों को लग रहा है कि यह काम करेगा रिस्क वाला फेक्टर चैलेंग वाला फेक्टर कि ट्राइ करो दोस्तों को उसके बाद कीमेश के टीमेश के प्रोडेट्स के बारे मता दिया थोड़ा बहुत ऐसे करते करते हमने बुला व्यक्ति तो वीजन कॉंफिडेंस और टुथफुल एस ऑनस्टी पैशन हमारी कमनी के प्रोडेट्स बहुत धमदार हैं सब कुछ बढ प्रोडेट्स के बात करेंगे अगर एक्जाम्टल यां पर दिया सॉलीशन दिया एक प्रकार से सर आपको बचाना चाहता हूं से प्रोडेट्स और तो यहां पर लिखा है कि मिस्टर हिरें प्रडेट्स की बात करें उनके रिष्तेदार कॉलेज करने वाले स्कूल के फ्रे फिर भी उन्होंने एक ठान लिया कि मैं करके रहूंगा करके दिखाऊंगा और आज वो काम करते करते हुँआ अपना तीन लाग से भी जादा लोगों का गुरूप बना चुके हैं अज मर्सडिस के एचीवर बन चुके हैं अगर उन्होंने गिवब कर दिया होता उन्होंने अगर यह सोचा होते कि मेरे से दो नहीं चुड़ेंगे तो क्या होगा दसरत माजी ने 20 साल में पहाड खुद दिया पहले बार उस्के पहाड खुदना शुरू किया एक चोटा सा पथर भी उनसे नहीं तूटा था समझ लो अगर उसने सोच लिया होते कि मेरे से पहाड नहीं तूटेगा तो पहाड कैसे तूटा सारा खेल सर यहां का है रखो कि क्योंकि सामने वाले का बहाना बहाना नहीं है और आपको एक और थोड़ा दर्श्टी कोण देता हूं एक अलग लेवल का जो मेरे मेरे दिल से कि अंदर बैठा ओए शैतान के जो उसकी सफलता को रोक कर बैठा है वो जब भी आपको ऊप invention मारता तो वो इंसान मारता है उसके अंदर बैठा हुआ एक शैतान objection मारता है और वो शैतान आज पास के वातावरन ने दुनिया ने उसके मन में बनाया उसकी टांगे खीचने के लिए हम जब जब भी आउटो बॉक्स जाना चाहते हैं कुछ नया करना चाहते हैं बड़ी करांती लाना चाहते है तब हमारे अंदर बैठा हुआ शैतान दुनिया ने जो बनाया है हमारे बिलीफ सिस्टम के माध्यम से वह हमें रोकता है हमारे कदम को वापिस खीचता है और हम जब उसके जवाब देते हैं न तब असल में उसके अंदर के उस शैतान को मारते हैं जिससे कि वो खुद एक सही निर्णे कर सके अपने दम ना कि ऑख शैतान के इंफ्लन स्मय निर्णे कर सके लिए मैं आपने वो मुवि देखा ऊगा um चान्नी देखा है अक्से कुमार का मूवी उसमें अक्से कुमार का वह दोस्त है न उसके जाद ऐसा होता है हर बार उसके सोल्डर पे कंदो पे एक वाइट कपड़े पहन के आ जाता है एक ब्लेक कपड़े पहन के आ जाता है और ब्लेक कपड़े वाला हर बार उसको रोकता है देखा ह आपको बताऊं यह ब्रह्मास्त्र है क्लोजिंग करने को यह वीडियो कि दोधार 16-17 में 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 यह ट्रीनिंग सिखाया करता था उस टाइम पूर नया नया मुवी जब आया रहा चाननी चॉक्टो चाहिना वाला 17-17-18 वो वीडियो दिखा और इसको बोलो सर वहां जो आपके मन में नहीं चल रही है क्समाथ ने आपके मन में यह काले कपड़े वाला जो बनाया है वह आपको खराब कर रहो वहक्त सुब्षिट कर रहा है इक वरना सच्चा है यह है कि आज MLM भारत में legal हो छुकी है सच्चा यह है कि दिन बर दिन लोग भली इसका विरोध करते जाए मीम बनाते जाए otom marketing के बारे में लेकिन हर साल network marketing का turnover लगातार बढ़ते जाता है durante 2010 में लोग ने कुलए केद लोगट बारा में बोला नहीं चलेकां था्रक्रोड करोड़ लोगी एंञा में आप बहुत इस crawly, सुपक से चल पड़ा म्ह Export लोगिकर इतलर आपक्षार्व, में भर्मयर में विल्ला नहीं चलेगा अठागी में मिला ृ नहीं करोड़ाक रहा के पना प्रविट्री चल पड़ी है सर अधिया कैसे नहीं चलेगा यह सब हमारे मन के अंदर छिपे हुए उस नकारत्मक इंसान के बहाने हैं जो हमारी सफलता को रोक के बैठा है अर्विट्मी यह ब्रह्मास्त्र है सर यह सारे जवाब है ना यह अनुगों के खजाने से निकलते हैं चोदा साल लगे हैं यह इंडेस्ट्री में काम करते करते हैं हजारों बहाने सुने हैं कभी करेंगे अपन यूटूब में लाइव एक प्रोग्राम आपके सवाल हमारे जवाब मैंने किया था लोगडाउन में लोगों ने बड़ा एंज्विक किया था आपके सवाल हमारे जवाब MLM Live Question लिए टेट वी केंडू राइट इसके उपर काम कर सकते हैं आगे बात करते हैं पर मेरे घरवाले मना करेंगे वाई इसमें तो मैं गजब का मैं पहले उसको बाद लेता हूं अच्छा घरवाले मना करेंगे ना तेरा क्लियर है ना आते तेरा पक्का है बता दे है उसरी को बांध लेते हैं तू तो clear है कि न्यवता है मेरे घरवाले मना करेंगा करेंगे तू क्योंग नड़की पसंद आई कॉलेज में लेकिन प्यार में बारा गिर गया इस से शादी नहीं तो जिन्दकी वर्बाद ऐसा बिलिफ सिस्टम में गुज गया पक्का तरह को शादी करनी है हर हाल में करनी और लड़की तेरे पीछे बढ़ी बुले पापा को बात करो वरना नहीं चलेगे वरना ब्रेक अप पापा को बात करेंगे बोलो आया ना एक यह सोरो टो तब पपा तेर से पूछेंगे कि प्रपोश्ट करने का और को पूछ था क्या अब मेरे से कुलवा मत तू से कॉलेच के टाइम पे तो कांट अभी कर रहा है दोस्ते अपना तो बोल सकते हैं स्टुडेंट स्टुडेंट के अंदर अंदर की बात है तो भाई पपा को हर बाते पुछने का जरुवत नहीं होता है देखा जाये तो लेकिन फिर भी चल तेरे आंसर का जवाब दे रहेते हैं एक टू जेड़ ची पूरा का पूरा प्रेजनेशन आपने देखा है आपके घरवालों ने नहीं इसलिए अधुरे ज्यान की वज़े से वो लोग मनाही करेंगे साभाविक है पूरा प्रेजनेशन आपने देखा है निरने आपको करना है सच बताना अपनी जिन्देगी के सारी चीजे घर वालों को पूछके करते हो जो मैंने बोला एक लड़का को लड़की पसंद आ गया वही एक्जाम्पल अपने पुरा डून डून के इसमें लिखा हुआ है सारा कसार आपको बोल रहा हूं मैं बस यहां से बागे लिखा लोगो कात मैं न्यू वाला जो देखो पुरा राइटिंग चेंज है पुरा फॉर्मेट चेंज है न एक दम बुक वाला फॉर्मेट लगता है कि नहीं लगता है तो इसमें और बढ़िया काम किया है कि इसमें और को दो-चार लाइन मैंने चेंज किया होगा बस बाकी है फिरसे पूरा तो कॉंसेफट पता एक τι का तो उसी तरह आपको पताएगी प्रेजंटेशन आपने देखा है आपके सामने दो-दूजिके प्याला पिराने का कोशिश करें तो आप योगे बताओ आपको पता है आपको पता है कि दो दूद के गलास है एक में जहर डाला एक में नहीं डाला अब रावाले नहीं पता है कि किसमें जहर है किसमें चीनी है लेकिन अगर आपके घरवाले ने जहरवाल laugh ली और आपको City कि क्ता है कि अवी स्वेशन में यह पड़ा लिकाई करते हैं उसमें आने वाले टाइम में कैसा करीर है कितने कॉंपेटिशन से कितने लोग लाइन में लगते ड़ेड यू वेरिवन यह मार्केट का चैलेंज आपको ज्यादा पता है आपके माबाप पता नहीं है स्क्रावर तो योकॉछ टॉलेज के साथ कौन सा क्लोड करना चाहिए कि कौन साएक्सट्रा कुछ काम करना चाहिए यह टिर्ची आप लेने चाहिए नो कर see popamentos it is a पनिन किसाधर पर करेंगे प्लेज से मेर ना निस्पार बने इसे मेरा आगे का पड़ा लिखाई के बाद का पूर्स में ये कॉर्स काम में आएगा तो और अच्छी जगा पर नौक ने मिलेगा और हकीकत यह है कि निरने आप ही करते हैं बस आप एक प्रकार से कंफं करना चाहते हैं कि पपा और मम्मी से पूछ लो बाकी कुछ होता नहीं निरने तो आप ह करते हैं हमेशा के लिए राइट है तो यह निरने जो आप अभी कर रहे हैं आपको पता है कि मार्केट में करने वाले एंजिरीनिंग करने वाले लाखो लोग है लाखो लोग लाइन में खड़े रहते सब को नवगरे नहीं मिलता अब जाने अंजाने में जहार का ग्लास प कि मैं हमेशा बोलता हूं कि एंजिरीनिंग करके पढ़ाय करकी करियर नहीं बन सकता है उत्तर लेवल का करियर यह नेटों करकरिक बिजनस से कॉलेज करते करते बन सकता है अगर आपने सही कंपनी को चुना सही नहीं किया तो और इसकी जानकर इसको देना यह हमारा काम यह तो चेन का सिस्टम है अच्छा चेन बिजनस है चेन सब यह चेन वाला बिजनस है चेन वाला दंपर है लिए जरूरी है यह बिजनस है यहां पर लिखका है कि स्रीमा जीमधी पूरी दुनिया चेन के ऊपर काम करते हैं अब देखी एक होता है हम बताएंगे उसको दूसरा होता है उसके मुझे बूलवाए कौन सा अच्छा उसके सामने एक हम उसको जवाब दे और वहम उसको बताएं और दूसरा है हम उसके मुझे बूलवाएं कौन साव अच्छा विकल दूसरा वाला विकल पच्छा उसके लिए क्या करना चाहिए हमारे 50 सवालों का ख़जाना होना चाहिए कैसे इस ने बोला कि चेंज सिस्टम है उसको बोला उसकों में कुछ ना है कि आपने कभी बाला जी यह फर खाई अरेस जी आपने बाला जी फर खाई आया ना बताओ हां खाई अच्छा कहां से लेकर आए अच्छा को एलित से अच्छा दुकान में कहां से आई कि एंजांसी वाला दे गया एगंजाना एपने एंजंसी वाले के पास कहां मोथ हूं निट्रीक का हैेड होगा डिस्टिकवे डिस्टिक का एजएंशन लिया होगा उसके पांस आई डिस्ट्रिबुशन नेटवर्क है पूरा उसका राइट और रॉंग अना तो बड़ी एजंसी वाले के उपर एक गुजरात लेवल की एजंसी है और उसके बाद आता है मैनिफेक्चरर तो मुझे बताई यह सर यह पूरा एक चेन नहीं हुआ क्या अब आप खुद बताई हर नेटवर्क ही होता है एक चेन ही लगता है मुद्दा समझो सर मुद्दा यह है कि चेन के अंदर जो इंसान होता है अंदर वो पैसा बनाता है और चेन के बाहर एंड में जो खड़ा रहता है कस्टमर वो पैसा गवाता है हलो समझ में आया जो पैसा कमाता है चेन के बाहर होते है इस अब मुझे बता अंदर रहना ज्यादा अच्छा या बहर रहना ज्यादा अच्छ अगर मार्केट में अगर हम को अभी एमदाबाद का कोल्डगेड का एजनसी चाहिए तो बर्सों से कोई एक बापू बनके बैठा हुआ है नहीं मिलेगा अपने को इजनसी बोलो हाँ या ना बताओ मार्केट में अपने एरिया में जो हाई क्वालिटी की ब्रांड मार्केट में चल रही है उसका अगर हमें एजनसी लेना है सर हमें नहीं मिलेगा क्योंकि कोई एक बापू उसको लेके बैठा हुआ है कोई एक डॉन के बनके बैठा हुआ है लाखों करोडों का में समान अधिकार नहीं है और ये वाली चेन सिस्टम में समान अधिकार है आप मुझे बताओ कौन सा वाला चेन अच्छा समान अधिकार वाला या तो दो बाते सामने आई vendor होती है चेन हर जगा होती है बस या तो हम चेन के अंदर होते या चेन के बहार होते हैं और आपने बोला अंदर होना ज्यादा अच्छा और दूसरा वो चेन में हिस्सा बनने के लिए अंदर जाने के ट्रेडिस्टर मार्केट में लाख रुपे का इंवेस्टमेंट लगता है और सब सबको अधिकार नहीं मिलता है यहां पर जीरो इन्वेस्टमेंट है और अधिकार सब को मिलता है जिसका जितना बड़ा चेन उसका उतरा बड़ा धन्दा तो वह लो चेन सिस्टम अच्छा या नहीं अच्छा अर्विट मी क्लियर हो रहा है कंपनी के एमडी से लेके वरकर तक पूरा चेन होता है अरे सर आप और मैं अभी खड़े हैं उसके पीछे भी हमारे पाप दादा का चेन है लड़के लड़की का रिस्ता देखने जाते हैं तो इस्तमाल भी हम हमारे चेन का ही करते हैं तुमारे ध्यान में को लड़की हो तो बताईयो अच्छा लड़का है हमारे पास में शादी करने के लिए वे चेन चाहिए बिना नेटवर्क के तो वो भी नहीं होगा अपने पास में अर्वित में कि समझ में आ रहा है वो जो बोल रहा है ना उसको justify करो उसको clear करो कि टेनिंग तो बहुत लंबा है एक एक पॉइंट लेके आपको जा रहा हूं बस दो मिनट लेके अपनों सेशन को करेंगे तो चेन वाला में इंटरस्ट नहीं है यह उसका बहाना है और यह बहाने की पीछे कारण है कि उसने MLM की negative बाते सुनके रखे या खुद अनुभव करके रखे बोलो हा या ना और ना मुझे बताओ क्या पैसे कमाने में उसको इंटर्स नहीं क्या गोवा ठ्रिप एंजोए करने में उसको इंटर्स नहीं है कि यहां पर लोग उसको मौन सइनमंद दे उसमें उसको इंटर्स नहीं है जीवन में काफी सारी बात है ऐसी होती है जिसमें हमें दिल्चस पे नहीं होती है उसके बाउज़ित भी हमें करना होता है पर आपको बताओ सर देखो हमें किताब पढ़ने से करियर बनता है हमें सुभे exercise करना अच्छा नहीं लगता लेकिन exercise करने से health बनती है दुनिया में ऐसे बहुत सारे काम है जो हमें अच्छा नहीं लगता successful और unsuccessful लोगों के बीच का वो डायलोग है न संतोस्तायर का वो मार देने का चिपका देने का successful और unsuccessful लोगों के बीच का सबसे बड़ा फर्च यह होता है कि successful लोगों ने वो करने के आदक डाली जो unsuccessful लोगों को अच्छा नहीं लगता था कि सुबह उठना अच्छा नहीं लगता तो successful लोगों को भी अच्छा नहीं लगता था लेकिन successful लोगों ने उठ उठके उठ उठ के सुबह उठने की आदफ डाले हमें जो अच्छा नहीं लगता है वो हम जब बार-बार-बार-बार-बार-बार करते हैं तो वह में अच्छा लगने लगता है क्योंकि उससे हमारा जिंदगी बनता है और मैंने अभी-अभी जो आपको चार बाते बताई सर एक सबसे पहले तो क्लियर करिया सर हमें किसमें इंटरस्ट नहीं है सर क्या हमें पैसे कमाने में इंटरस्ट नहीं है क्या हमें अपने पैसिव इंकम कमाने में इंटरस्ट नहीं है क्या हमें गुवा मनाली सिमसिमला गूमने में इंटरस्ट नहीं है क्या हमें रोजगार मे करियर में सेट होने में इंटरस्ट नहीं है सर आप ये बताइए ये क्लियर करिए कि आपको इस बिजनस में इंटरस्ट क्यों नहीं है क्योंकि ये बिजनस से हमें वो सब कुछ मिल सकता है जो मैं अभी आपको बता है हमें ये दंदे से पैसा मिल सकता है हमें ये दंदे से मान जिटनेंगे एक आउनेंगे उसको निगेटिव लिए और यहां को निकले हैं और आप तक गहराई से मैंने जवाब पहुंचाया किते लोगों को आज के जवाब और सॉलीशन जो हमने दिये जो के मादिम आपको दिये वह एक परफेट लेवल के सॉलीशन लगे कुछ में आपको आउटा बोग्स आकि अपने जीवन का नभव के नीचे और से एक्जाम्पल्स भी है तो आइण है वोब कि आप उसके तयारी करेंगे एक वाद यार्द रखिएगा सामने वाले के एक अब्जेक्शन के सामने अगर आपके पास वे पाँच जवाब है आपको बताई सामने वाला अब्जेक्शन दे ही नहीं रहा है उसके मन का वो ब्लैक इंसान जो उसके मन में समाज ने बनाया है वो जवाब दे रहा है और हमें उसको सही निरने करने के लिए काबिल बनाने के लिए उसको जवाब देने हैं यह हमारी क्रांती है कल इस क्रांती को और आगे बढ़ाएं नमस्कार थेंक्यू वरी मच जहीं दौलाफिर नमस्कार थेंक्यू वरी मच जहीं थेंक्यू वरी मच थेंक्यू